आज आपकी मुलाकात कराते हैं एक ऐसे विश्व विख्यात कलाकार से जिनका बच्पन आम बच्पन से अलग था आप बताईए बच्पन में हम क्या करते हैं शरारते करते हैं स्कूल जाते हैं पढ़ाई करते हैं स्कूल जाना एक बहुत एहम चीज है हर किसी के बच्पन की लेकिन आज हम जिस कलाकार से आपको मिलाने जा रहे हैं वो बच्पन में स्कूल लहीं गए दो-तीन दिन गए लेकिन फिर उन्हें लगा कि स्कूल जाना उनके लिए एक किस्म से समय की बरबादी है जी बिलकुल समय की बरबादी तो उन्होंने क्या किया कि फिर उन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई अपने घर पर रहकर की वो घर पर ही रहकर पढ़े इस बात को कुछ लोगोंने एप्रिशियेट किया कुछ लोगोंने इसके लिए उन्हें ताने भीमारे लेकिन उन्होंने अपने जीवन पर या अपने बचपन पर अपने इस फैसले का कोई असर नहीं होने दिया शरारतें की लेकिन थोड़ी बहुत जो बहुत बड़ी शरारत की वो भी ये कि एक बार घर से बिना बताए फिल्म देखने चले गए और जब फिल्म देखकर लोटे तो उनके पिता ने उनसे कहा कि तीन घंटे की फिल्म आधे घंटा जाना आधा घंटा आना यानि चार घंटे आपने बरबात किये और अगर ये चार घंटे आपने रियास कर लिया होता तो आप एक बहुत बड़े कलाकार बन जाते शायद बचपन की वही सीख पंडित विश्व महन भट को आज पुरी दुनिया में एक बहुत बड़े कलाकार के तौर पर एक बहुत सम्मानित कलाकार के तौर पर पहचान दिला चुकी है पंडिजी हमारे साथ है उनसे बाचीत करते हैं पंडिजी इस इंटर्व्यू का जो फॉर्मेट है वो फॉर्मेट ही ऐसा है कि हम बच्पन से लेकर आपके अब तक के सफर पर बातचीत करते हैं आपसे इजाज़त लिए भिना आपकी कुछ शैतानियों का मैंने जिक्र कर दिया लेकिन हमें बताएं कैसा था आपका बच् में अबुमन पच्छे लोग स्कूल जाते हैं पढ़ाई करते हैं लेकिन मैंने यह नहीं किया मैंने स्कूलिंग अपने आप ही समझ लीजे सेल्फ स्टेडी से मैं पढ़ता गया पढ़ता गया और बीए ऑनर्स तक मैंने विदाउट गोइंग टू स्कूल और कॉलेज बू पहला एक ऐसा इंसान है जो स्कूल नहीं जा रहा है मुझे स्कूल नहीं पसंद आया था और मुझे लगा कि छे गंटे में बहुत कुछ कर सकता हूँ और एक गंटे का काम है और छे गंटे फालतु में बैठना पड़ता है वह मैं अपने आप कर लूँगा हाला कि मैं चरिमती चंदरकला भट, जैपुर घराने की गाईका, मेरे पिता जी मनमोन भट जी वो भी गायक, मेरे बड़े भाइसाब शशी मोन जी, वो सितार के बहुत अच्छे वादक, वो पंडित रवी शंकर जी के शागित बने थे 1957 में, जब मैं साथ साल का था था तब, और मेरे बड़े भाइसाब महिंदर जी वो वाइलिन बड़े भाइसाब थे मुझसे जो बड़े हैं वो हैं रभी महन जी, वो भी वाइलिन, मेरी सिस्टर मंजु बेहन है, वो सितार अभी अमदाबाद में सब तक जो फेस्टिवल होता है, वो कराती है, मेरे भती जे, कृष्णा आपको कुछ धनिय याद हो जाती है, तो मुझे वो बहुत हेल्प मिली कि जो राग रागनी की जो पकड़ होती है, जो उसकी बंदिश्य होती है यह मैं जब मम्मी से सुनता था, जब अपनी स्टूडेंट को सुनाती थी, तो स्टूडेंट से पहले तो मुझे याद होने लगी चीज है, तो बचपन ऐसे गुजरा, फिर पतंग बाजी का शोक, पतंग भी उड़ाई, और खेल कूद थोड़ा बहुत हुआ जादा नही कि मुझे लगा कि मेरा एक कॉंसेंट्रेशन तूटता है, अगर इधर उधर ध्यान जाता है, तो यह संगीत तो एक ऐसी सागर है, इसकी साधना करनी पड़ती है, जब जाके आपके हाथ में कुछ मोती लगते हैं, तो उसके चलते हैं, यह हो गया कि इसको सीरियसली करना ही अब है, अभी फैमिली ट्रेडिशन भी है, लेकिन कोई कंपर्शन नहीं था, यह माई ओन च्वाइस, कि यह करना है, और इस तरह से संगीत की यात्रा शुरू हुए, एक शरार्त तो मैंने बताई आपकी लेकिन इसके अलावा और कौन सी शरार्तें थी जो बच्पन का हिस कोरे के वह करें तनाहित करिए जो आपने की खिरू है। तो हम हासने के लिए तैयार खड़े रहते थे वहां पर अच्छा यह बहुत समझने वाली बात है पंडीजी कि इसकूल ना जाने का जो आपने फैसला किया उसके उसकी वजह क्या थी मुझे जो एक्सपिरेंस हुआ था फर्स डे इसकूल में बुबोर हो गया था मैं और छे गंटे ऐसा लगया था इसको सजा दे दियो तो मुझे लगा कि यह काम मैं कर सकता हूँ घर पर मुझे कॉन्फिडेंस था और मेरे फादर मदर ने भी फिर जब मेरा कॉन्फिडेंस द मेरा प्राइवेट किया मैं पिता जी और मा की कौन सी यादे हैं जो अभी भी आपके मन में आपके मस्तिष्क में आपके दिल औ दिमाग में ताजा हैं मेरे पिता जी फिर बहुत स्टिक्ट थे लेकिन माता जी सब समाल लेती थी ती वो जो भी कोई बात होती थी उसको सब समाल नेती थी, she really loved me so much, मैं उनके मतलब पूरे उसमें था, माँ से ऐसा था कि कुछ भी बात कर सकते हैं, खुला रहता था, और सब चीजें शेयर करते थे बच्पन में, उन्होंने बहुत अच्छा, म्यूजिक में भी वह सिखाती थी, तो बड़े पेशेंस सिखाती थी, पि कहा जाए कि आप सोशल नहीं थे, इस वज़े से दोस्ती नहीं हुई, हम क्योंकि जूइंट फैल्मिली में रते थे, तो हम 25 रोग एक साथ रते थे, तो मुझे दोस्त, बाहर का दोस्त की जरूत नहीं पड़ी, अंदर ही दोस्त हो गए हमरे, परिवार के ही सदस्य के दोस बनते गए, परणी जी मैं एक चीज समझने कोशिश करना चाहता हूं आपसे कि जब एक पिता और गुरू दोनों एक ही वेक्ति हों, तो क्या कुछ अलग होता है क्योंकि पिता का मोह और गुरू का कड़क मिजाज, इन दोनों चीजों का सामंजस से जो है, वो कैसे बिठा जाता है आपके जैसे परिवार में, पिता अपनी जगे होता है, लेकिन जब गुरू की पद पर बैठ जाते हैं, सिखाने तो वो गुरू हो जाते हैं, फिर वो रिष्टेदारी मायने नहीं रखती है, फिर वो उसी तरह से स्ट्रिक्ट होंगे, जिस तरह से दूसरे शाग करोगे, उठोगे नहीं, फिर उदारान बताते थे देखो, पराने जमाने में ऐसा हुआ करता था, उस्ताद लोग ऐसे करते थे, वैसे करते थे, चोटी बांद देते थे उपर, कूटी से, कि हिलोगे नहीं तुम, रियाज करोगे, इस तरह कि उदारान बता के हमको डराते कि इस तरह होते थे, अगर मदर आखे फिर पुछकार के ले जाती थे, तो कभी ऐसा भी हुआ हो कि बच्पन में कभी रियाज जैसे हम लोग स्कूल बंक करते हैं, कभी रियाज बंक किया हो आपने, हाँ, वो भी हम कई बार बच्पन में जब सिनेमा दे जाते थे चुपकर पिताजी से, बड़ी-बड़ी मुगलियाजम टाइब ऐसी पिक्चर जो होती थी, जिनको देखना ही जरूरी था, तो वो हम छुक के जाते थे, जरूर अचा आप भले ये कहें कि आपने शैतानी नहीं की और आप बदमाशियों से बहुत दूर रहते थे, लेकिन यह जिग बहुत बूलभूत बाते हैं, जो हर कोई अपने बच्पन में करता है, वो ही बात थी, वो ही कहते थे, चलो थोड़ा आप चलते हैं, घूम के आते हैं, रामनिवास बाग, हमारा जो गार्डन है, हमारा गोल गप्पे खाके आते हैं, एक जो मेरे बद दीजे थे, वो ले च जो कुछ हो रहा है वो फैमिली में और सब को पता है क्या कर रहे हैं, और जब आप फिल्म देखने गए और लॉट के आए तो नाट नहीं पड़ी, क्या हुआ था था वाकिया याद कर बता हैं, तो विल्कुर स्ट्रिक्त है कि तीन घंटा तुम पिक्चर में परबाद किय जाना, आधा गंटा आना, चार गंटा जिंदगी का मतलि निकाल देना और क्या मिला तुम को? इस तरह का सुनने को मिला था आप को कि इसमें एक राख तुम त्रयाज करते हैं, गंटा तो जादा अच्छा रहे था. अच्छा आपने स्कूल आप नहीं गया आपने स्कूल ना जाने का फैसला किया यह अप प्रचलित माध्यम था लेकिन घर पर रहकर जब आपने पढ़ाई की तो एक शात्र के तौर पर आप किस तरह के शात्र थे मैं बहुत अच्छा मैं ने यह देखा कि मैं कॉंसेंट्रेशन अगर आदमी का है तो कर सकता हूँ कम समय में भी कर सकता है यानि साल बर की पढ़ाई मैं एक महीने में करता था तो इतना कॉंसेंट्रेशन के साथ में अगर कोई काम किया जाए तो हो जाता है क्या विशेत है आपके उस समय पुछिए मुझके subject निया थे आर्ट लिया थे है तो जल्दी हो गया काम है उसमें ज़्यादा बहुत ज्यादा मैंथ नहीं करना पड़ते है अगर scientist ले ले दा जब आप स्कूल नहीं जाते थे तो आपके अडोस पडोस के जो लोग थे वो क्या कभी कुछ इस तरह की बात कहते थे कि ये देखो ये बहुत बड़े तीस मार खाएं हैं ये स्कूली नहीं जाएंगे और ये तो जो प्रचलित माध्यम कहलें या प्रचलित विचारधारा कह लें कि बच्चा स्कूल जाता ही जाता है उसको तोड़ने पर उतारूं है तो क्या कभी इस तरह का कोई उलाहना सुनने को मिला आपको कुछ ऐसे टॉंट करते थे कुछ लोग थे जो मितलब इस चीज़ को उनको समझ में नहीं आती थी पर मैं ध्याने नहीं देता था पक्ष भी है बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो आपकी तारीफ करते होंगे मेरी मदार सभी लोग करते थे जब रिजल्ट आथा था तब बहुत खुश आते थे सब्रों कि रहां चलो राइट अच्छा परिवार के आर्थिक हालात पनी जी कैसे थे आपके ठीक ठीक है स्म पिता जी माता जी दोनों लोग सिर्फ संगीत पर ही आधारे माता जी ने फिर लेक्चरर बनी वो म्यूजिक की बलकि मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूं कि लड़कियों के लिए संगीत जो है एक सब्जेक्ट नहीं था एजूकेशन में तो उन्होंने बहुत को लड़कियों के लिए म्यूजिक एक आप्शनल सब्जेक्ट करवाया और कोई क्वालिफिक कोई क्वालिफाइट टीचर ही नहीं थी उनके अलावा पूरे राजस्थान में तो शीवाज दर ऑनली फस्ट म्यूजिक टीचर इन राजस्थान फॉर क्लासिकल म्यूजिक फॉ कि लड़कियां 2010-2012 फिर पास हो गयी तो कॉलेज में डिमांट होगी उन्होंने कर नहीं हम तो 25 लड़किया है सब जेक्क खोली सितार सब्जेक खौली वोकल तो वो यूंजिक को शीव को करना पड़ा कॉलेज डिपार्टमेंट में खुला फिर यूनिवस्टी में फुला तो इस तरह से मेरी मदर को एक बहुत बड़ा श्रेज आता है कि उन्होंने राजिस्थान में मुजिक को एक सब्जेक के रूप में एस्टब्रिश किया हम मैं बार बार हपको गुमा कर आपके बच्पन पर ही ले जा रहा हूं बच्पन का कोई एक किस्सा जो आपको अभी अभी क्या कभी भी नहीं भूलने वाला हो एक बार हम लोग छत पर थे हमारी चार मंजला जो हव लाल मुके बंदर आगे और हम साब जो डर आया हमको इतना डर लगा वह बंदर आकर ऐसे सब को डराने लगे और वहां से हमने ऐसा खाली किया छत यद्टा धर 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 सीडिया उतरके और नीचे हम लोग सब आये सब के रॉंघटे खड़े हुए थे सर चैरे पे शुरुवाती दिनों का जो रियास था अपनीजी आपका उसके बारे में क्या कुछ याद आता है पस वोकल से ही मदर फादर जब लेकर बैठते थे तानपूरा हार्मोनियम तबला तो अब उनके साथ थोड़ा थोड़ा सोर लगाना शुरू हुआ और फिर जब मैं करीब 13 साल का था तो मैंने सितार शुरू किया क्योंकि मेरे बड़े भाई साब शशी मुन जी सितार के बहुत अच्छे वादक थे तो इस तरह सितार किया फिर मैंने फिर शास्त्री संगीत सिखना चाहती थी तो फादर के पास आई थी तो उन से मैंने उनका जब वो जा रही थी तो साज खरी दिया गिटार और फिर मैं ऐसे ही खेल जैसे होता है कि बच्पन में एक्सपरिमेंट करने लगा उस पे और नए तार लगाए कुछ खूटियां आज के करीब करीब पुचास साल होने को आ रहे हैं तब मैंने शुरुआत की थी और तब इसमें इसका इंडियनाइज इंडियनाइजेशन का प्रोसेस शुरू हुआ और फिर बात में तूंबा लग गया 20 सार हो गए और फिर इसका नाम मोहन वीना पड़ गया जैपूर के जैपूर हिजाइनेश आपके पुर्खों को आंध्र प्रदेश से लेकर आए थे अगर मेरी जानकारी सही है तो यह क्या पूरा किस्सा है यह जरा बताईए राजा महराजा जब उस टाइम पर राजदरबार में एक गुणी जन खाना हुआ करता था जैसे अकबर के नवरत को आंधर प्रदेश से लेकर आये तो हम लोग हमारे रूट संस्करत के पंडित सहित्यकार कवी और शास्तिय संगी तक लेखक यह थे पर हमारे family के intellectuals जो class होती है तो उनको महां से migrate करके रहे था कि आप यहां रही है आपका खाना पीना रहना सब राजा श्रह में होगा और यह हवेली है और यह दो गोड़े है और आप आराम से रही है तो वो वो शुरुगा हमने देखी हुई है उस टेम पर पनी जी मां आपक चाहिक का थी पिता आपके शास्ति गायक थे तो यह जिञ्यासा हर किसी के मन में होगी कि आप गायक क्यों नहीं बने है हमारी सर्प्राइजिंग ली सेकिंट जैनरेशन नहीं इस पिता जी के बाद वो सभी लोग इंस्टुमेंटलिस्ट हो गैं उसमें सभी लोग उसमें सबने वाद्यों को ही अभी व्यक्ति का माध्यम बराना शुरू किया सितार जैसा मैंने बताया आपको वॉयलिंग यही हो गए साज मेंली सितार बन गया और फिर मैंने थोड़ा सा यह मोहन विना कर शुरू कि लेकिन क्या कभी पिदा जी ने कहा नहीं कि तुम वोकल क्यों छ जादा फोर्स करना बन नहीं मतलब कर फोर्स नहीं किया उने गुरू आपके वही रहे पहले वागज़ शुरू में तो वही रहे फिर संगीत यातरा चलती रही चलती रही मैंने परफा में शुरू किए 1970 से बंबे में सबसे पहला प्रोग्रम मेरा था और फिर इसके अच् कि याद है वो जो पेपर कटिंग जो दूसरे दिन नाम देखा फोटो देखी तो अफार खुशी हो गई मुझे और उससे मुझे बड़ी प्रेड़ना मिली कि यह जो मैं कर रहा हूं काम जैपुर से जैके बंबे में दिखाया तो बहुत पसंद आया लोगों को और फिर हम आप सक्तर के दशक की कारिक्रम कि बात कर रहे हैं वो कारीक्रम मिला कैसे था उसके मिलने के पीछे भी कोई ना कोई एक मज़ेदार किस्सा होगा नहीं एक हमारे जैपूर में एक थे उनका नाम था कमद सिंग जी उनका एक organization था Bombay में था हो organization संगीत महफिल तो संगीत महफिल के डारीक्टर थे वो और जैपुर में आये थे हो, तो उन्होंने सुना कि हमारी फैमिली के बारे में कि वह यह यह म्यूजिक की फैमिली है, तो एक दिन में रियाज कर रहा था, और वो चले आये, उस जमाने में कोई टेलीफॉन या कोई अपोइंट में रिया तो यह तो कुछ होता नहीं था, वो प्रोग्राम करता हूँ, बॉम्बे में रखोंगा इनका में सबसे तरह, इनको इंटर्डूज करूंगा में पूरे, तो इस तरह से फिर वो पहला प्रोग्राम मिलने लगना, कि आपके घर में बच्चा है, बहुत अच्छा, कोई भी वादियंत्र बजाता है, या बहुत गाता है, तो उसको एक प्रोग्राम दे दिया जाए, और एक होता है, उस उस प्रोग्राम से होने वाली आये का मिलना, यानि हाथ पर कुछ पैसों का रखा जाना, ये सिल्सिला कब शुरू हुआ, पहला पैसा उसी में मिला था मुझे, मुझे याद है मुझे 400 रुपे मिल ऐसे आके दिये थे, नियोचावाय, वो मुझे बहुत, मुझे उस समय 100 रुपे बहुत हुआ करते थे, 1970, 1970, 1970, बहुत कीमत हुआ करते थे, तो 500 मेरी पहली कमाई थी, पिताजी को जब मैंने दी जाके तो बहुत खुश हुए, तो वो जो 500 रुपे आपने अपने पिता के ह मात में रखे, निश्यत तोर पर उस दिन वो भावुक हुए होंगे, और उनने कोई, कोई ना कोई ऐसी बात जरूर कही होगी, कोई ना कोई सीख ऐसी जरूर दी होगी, जो आपको हमेशा याद रहेगी, उनने का कि देखो, संगीत की तुमारी पहली कमाई है, मगर संगीत कमाई का जरिया मत बनाना है, अगर आता है तो बहुत अच्छा है, जिसके पीछे भागना मत पैसे के पीछे, ये सीख दीती हो, जो अभी तक आप पमिशा है, मैं उसी प्रिकाया हूं, मैं वो नहीं देखता, क्योंकि कॉमर्शिल एक वो अलग होता है, वो देखना, लेकि आप देख रहे हैं कि मैं किस होटल में रुका हुआ हूँ, जबकि मैं रुकता हूँ बड़े फाइव स्टार में, ताज में रुकता हूँ, लेकिन मैं उनकी पिताजी की बात कही हुई याद रखता हूँ, और ये कैसा भी होटल हो, छोटा हो, बस छीक है, काम चल रहा है, मैं डिमांड नहीं करता है, किसी से खीषता नहीं हूँ, कि मैं रुका दीजी, तो वो कहते कि ये हम तो नहीं कर पाएंगे, तो कल जो श्रोता थे, वो महरूम रह जाते, तो ये मैं ध्यान रखता हूँ, अमा की दीविर कोई सीख जो आपको याद आते हूँ, माने सीख ज सबसे प्यार करो, सब की इज़त करो, सबसे पहले, माने का कि जो अगले आदमी के पास है, वो तुम्हेरे पास नहीं है, ये ध्यान रखना है, और वो चीज काफिया इज़त करनी के लिए, what He has, you don't have. यही काफिया कि हम एक दूसरे की इजद करें उसकी शकल उसके गुण उसकी एंड राइटिंग सब अलगलग है जो नौ कमपेरिजन तो कोले कमपेरिजन मत करो सब अलग है सब इंडिविजमिटि सब तो बोई इंडिविजमिटि की इजद करना पड़े गा तो आपको